हम से जितना फंड लिया गया कम से काम आप हमें पानी तो पिलाईए पुलीस से लाठी चार्ज भी करवाया गया हम लोगों पर पुलीस वालों को इमेल की गई और हमारे उपर पुलीस वालों के द्वारा आते पाई की गई हमारे पास वीडियो पूरूफ है किली पैसारी उसके बाद कल हमारे साथ योग के साथ मार बीट की गई ऐसी पुरी तरह मार रहा है उन्हें कपड़े तक फट गई लड़िक्यों को बैल्टों से पीटा गया यह यह तो नहीं को पता है कि वो क्या चुपा रही है पर कुछ न माब के लिए हमेशा से मशूर रहा है हमेशा से नाम रहा है हमेशा से इलेक्शन के लिए इसका नाम दिया जाता रहा है और हमेशा से यहां से एक नाएक छात्री निकलता है और पार्टी जॉइन करता है लेकिन इस प्रशाशन और इस कॉलिज की जो जरजर हालत है उस पर थोड़ा फोकस कर लेते हैं जिस फैसिलिटीज के नाम पर फीस वसूली जा रही है तो इसको थोड़ा से मैं दिखाना चाहूंगी हमारे साथ री चात्र भी है यह टैंकर है इस कॉलिज का पीने का पानी और गंदगी देखो मैं आप यह एक बार दिखा दीजिए हाइलाट कर मौजूद है यह थोड़ा सा कैमरावन दिखा दीजिए सामने यह देख लीजिए आप देख सकते हैं किस जगह पर यह मौजूद है गंदगी पड़ी हुई हां कुछ कह रहे हैं मेरा नाम सागर आ रहा है मैं पोलिटिकल साइंस ओनर सेकिंड यर का चात्र हूं यह टैंकी 2019 2019 से ऐसे ही है 2019 से लगी हुई है 2019 से पहले से ऐसी लगी हुई है लोग डाउन में हमने जो फीज दी उसका फंड पूरा फंड कॉलिज दुवारा बस्टरचार में उड़ा दिया गया है एयो एस सो प्रिंसिपल चेर्मेन हमसे बोला गया कि चेर्मेन आउट ओफ कंट्री है पर नहीं चेर्मेन इंडिया में है प्रिंसिपल हमसे बोलती है कि चेर्मेन जो है वो आउट ओफ इंडिया जर्मनी में गया है पर नहीं जर्मनी में वो नहीं है वो यहां नहीं आना चाहते क्योंकि उन्हें हमारी फीस कम नहीं करनी है हमसे जितना फंड लिया गया कम से कम आप हमें पानी तो पिलाईए, बच्चे जमनापार से आते हैं, यहां एक बच्चा भियोस हो गया, क्यों? क्योंकि उसके पास पैसे नहीं है, पानी नहीं है, बच्चे साइकलों में सुईगी की डिलिवरी करते हैं, रात-रात को डेड़ डेड़ बजे, क्योंकि उनके घरव मैम ने अब तक कोई जवाब नहीं दिया है, तो यह किसकी गलती है, हम सब टीचर से अनुरोध करते हैं, हाज जोड के, हम सब बहुत गरीब फैमिली से हैं, आप हमारा सयोग करें, आप की तो सेलरी लाख हो है, आप तो कर सकते हो, हम कहां से करेंगे? मैडम, दो साल का फंड कहां गया, कोलीज में तो कुछ आया ही नहीं, आप गड़े बनाती हो, आप उन्हें फिर बढ़ देती हो, आप वोश्रूम तोड़वाती हो, आप फिर बढ़ देती हो, ऐसे तो फंड आप पूरा बरस्ते चार कर रहे हो, तो पैसे कहां से आएंगे क्या नाम है आपका? इस्टूमेंट को क्या हाल है? क्लासिज के रूम केस तरीके की फैसलिटीज दी गई है, और चेर्स के क्या हाल है? दिवारों के क्या हाल है? जर जर हालत बताई जा रही है, अभी मुझे अंदर भी जाना होगा तो मैं जा सकती हूँ ना? कि यह लोग जो है कि कॉलेज में हम लोग आये हैं अगर वहां की चीजें दिखा रहे हैं कि क्या कुछ है वहां पर तो अभी यहां पर हैं क्या नाम आपका करने के आपको मैं अभी कोई आथराइज परसंगा नहीं हूँ करने के लिए कोई बादाने सब्सक्राइब कोई अब यह देखिए इस्टूडन नहीं एंप यह गए जो गुल्स थी इस इस दिन चल जा रही है और जो बाहर की जो आउटसाइर कैसे एंट्रि कर ले रहे हैं संभ कल करी 4 बजेस लेकर के रात के 7 बजे तक हमारी प्रिश्टर मेरेडम और हमारी तवाम टीचर्स पुरी अथार्टी इन लोग के साथ अज्ट्मेंट बात कीट करके समधान के पुरी कोशिस किया समधान नही बता सकते हैं प्रेशर है आपको अंदाजा हो जाएगा कि कि तरीके से धाचा हिला पड़ा है जरजर हालत है आप देख लीजिए और यह जंग लगा हुआ स्ट्रीट लाइट है जिसमें लाइट मौजूद ही नहीं है तो यह है प्रशाशन के चाटर आजाते हैं अंदर मारपीट करके चले जाते हैं और यह मेंगेट है यहां से प्रिंसिपल अंदर चली जाती है चात्रों को देखती है लेकिन आखों पे पट्टी बंदी हुई है लेकिन अभी ये देखिये अभी इन से बात करें अंदर जाने नहीं दे रहे एक टैंकर दिखाया था उससे ही सारी कोल पट्टी खुलती हुई नजर आ रही थी तो अंदर जाने से मना कर दिया लेकिन जरजर हालत और स्टीट लाइट मैंने दिखा दी है इससे आगे मेरे को शाहिद जाने भी नहीं देंगे और लगातार उनके उपर प्रेशर है भाई समझा करो उनका प्रेशर है उनके उप से दर ने भी देख लिया होगा कि कैसे प्रसाशन अशले दिखाने से मूझ मोड़ रहा है कोलीज प्रसाशन के जो यहां पर अधिकारी बैटे कि ल deux है बारर बार अमें एक और त्राल बुर्ट्टी गवल्टी तो σवाहं क्या कोविड के मिटिंग कि यहां पर पर यहां पर हमारे चैनल में जा सकती है ओनलाइन मीटिंग नहीं करेंगे न वह आप जी यह जुमले बाजी है और हमारे बात को टालने को इसकी जा रही है क्योंकि ने पता है दो दिन बाद से मिड सेमस्टर ब्रेक हो जाएगा बच्चे थकार कर अपने घर चले जाएंगे करोड़ बीस लाक रुपया लिया जा रहा है और पिछले जो फर्स्ट यर और सकेंड यर में जो रूपया लिया गया ना हम लोग लाइबरेरी यूज किये ना क्लास यूज किये उस वह पैसा कहां गया उसका तो प्रसासन जवाब दे यह से लिए नैपकिन्स भी नहीं मिल जो कि मिलनी चाहिए कि शोरी वगारे की विवस्ता होनी चाहिए इस ते अच्छे तो सरकारी स्कूल है जहां पर सारी विवस्ता स्मार्ट क्लास होती है यहां क्या यह कुछ भी नहीं काई की फीस चौदा जाए कोवीट का फूरा फंड बचा हुगा है कोवीट में ना कालेज कुला ता कलाचे आनलाइन चली ती ना डबलमें फीज ना ग्राउन फीज कुछ नहीं ता उसके बाद दो साल से फंड बची हुई उसके बाद लगाटार फीज बढाना और अचानक एक साथ चीड़ा डबल क केंपर के कलेज में देखन फीज कितनी है तो टुनाल्ट कैंपर्च के जितने बड़े ग्राउंड उटना बढ़ाई एक कालेज ही है तो उन कालेजों में अपना कालेज पुलीस से लाठी चार्ज भी करवाया गया है लोगों के पर लाठी चार्ज भी कर दिया गया है मैं यहां पर बाइक खड़ी थी बाइक के ओपर पुलीस वालों ने धक्का दिया 8-10 पुलीस वाले थे समने बच्चेव के ओपर आध उठायागे लाठी चार्ज की हो गया आगर आप शांती पूर्भक तरीके से प्रदर्शन कर रहें तो लाठी चार्ज किसे लिए गया कर रहे हैं सांती पुर्ण तरीके से ना कोई वैलेंस कर रहे हैं लेकिन फिर भी इन लोगों को क्या दिक्कत दो रहे हैं यह पता नहीं है बिल्कुल छुपाने की कोशिश की जा रही है हम लोगों को जबाब ही नहीं दिया जा रहा है मैं एक बात यहांपर कोलिच परशाशन के दौारा हमें बेवज़ए बंदनाम इकनार नहीं पर मिला की वह लेनिया पर बहारतमा गानाल लगा है और अपनी बाइवाद लगा रहे हैं जब हमारी आवाज को दबाय गया तबही को दोारा पुलिस वालों को E-mail की गई और हमारे उपर पुलिस वालों दोारा आतीप आये कि हमारे इस ग्लिफदे पूलीज के त future पूसरी उसके बाद MUR calculated हमारे साथ योग के मार बीट जाता हूं कैसे माले कॉलिज के अंदर आउटसाइडर के अंतीर हा गई पॉलिस योगे यहां पर अगर ऐसा होता तो बेटियों की सुरक्षा के लिए कोई खड़ा होता लेकिन यह तक नहीं पूछा गया हमारे प्रससन के दुवारा की किसके आलात कैसे हैं यह हमारी बात को यह कहा कर ठुकरा देगा कि हमें नहीं पता आउटसाइडर्स कौन थे कैसे मैं पूर नह हो है यहांटे सिटीव है और धेख सकते हैं हर जंड़ा है पर आपके लिए इतना तो काम किया आये लिए अपनी बिलकुल बिलकुल वस्ताहिए लेकिन अब किया कर रहे हैं कि से फेसलिटेश कays कं दे रहें अब का तो लिए हमने हो वेगैं हमारे इस मैं प्रफिडसर"-दम इतना फंड है आप सोच पो नहीं सकते ओडिटोरियम का फंड हर बच्चे 700 रुपया लिया जा रहा है जिसका काम आज तक पूरा जो है मेंटेनेंस नहीं हुई है और सबसे ज्यादा जो फीस हमारे कोलेज में बढ़ी है जो की नीबढ़नी ची जब आपने फरस्ट एर के चारे उन से चेंज हो उतनी फीस चेंज हो जो इनुश्टी ने बढ़ाई आजार रुपय सिरफ और सिरफ हम इसलिए पोटेस्ट कर रहे और पोटेस्ट कंटिन्यूस रहेगा हम चाप आज होता दिना में भूकरताल पर है तो वैसे परेशानी तो होनी भी नीची ना आप सबसे ज़्यादा वोटिंग में रहते हैं सबसे ज़्यादा सरकार को वोट देने में आप लोगों का हाथ होता है आप लोग बोलते कि हिंदुराश्टे बन रहा है तो बहुत अच्छी बात है आप लोग भी खुश हो जाते हैं बिल्कुल सही बात है सब जादा यहां पे सबसे पहला जो परमुक खुछा बनता ह developer हैम खेल जनोगा जनको बयकोट करके जो है नहीं नहीं पुलिस उनकों जब हुआ उसके बाद हमने सो नंबर कंप्लेन भी करी तब तक पुलिस ने कोई एक्शन में लिया और कोई पर्मिसन नहीं है कॉलेज में घुसने के लिए तो यह कहके ठुकरा देती है और इससे पहले जब चात्रों पे पुलिस आके हाथा पाई करती है तब उनके पास पूरी पर्मिसन होती है कोलेज की तरब से पक्षवादी टाइप से चल रहा है बहाँ हो रहा है मतलब मिला जुला परसासन का काम है क्योंकि अगर पुलिस जब आउटर आउटसाइडर साथ है तब पुलिस के पास एंट्री नहीं होती है परमिसन न अंदर जाने नहीं दिया और आउट साइडर पता नी दस दस आठ दस लड़कियों के पता नी कौन था क्या था पर उनकी एंट्री हो गई ना गाड ने रोका ना किसी ने रोका वो मार पीट भी धक्का मुकी सब लड़कों को गाली भी दी उनके एंट्री हो चोगी पर आपक सब्सक्राइब करें यहां पर जाती बबह भाव है क्या मैं इतना तो वैसे स्टूडेंट में कुछ में करते हैं कि किसी को यह फिल नहीं थी होने देते हैं कि यह इसकाश्ट है यह इसकाश्ट है वह तो हम लोग बना करके रखे हैं वैसा मैं आपको मैं बाव दाना चाहता हूं हमारे चातुर की बीच आप सी ऐसा कोई मदवीद नहीं है सभी साथ मिलकर इस प्रोटेस्ट में बने हुए हैं और कोई बीपर टिकुलर क किसी भी संग यह किसी की विचार दरा यहां पर पर प्रसंच कर रहे जाएं वरना मिस अब भूरतार बने रहेंगे चाहें तक हमारा कोई भी प्रनाम हो हम अजहीं तोड़ेंगे और दरनेवों लगतार है निया दरना चलेगा पर बैठे हुए है अभी अभी मैं योवा है जभी बैठे हुए है थकेगा नहीं अभी आम वाई शासलर को भी मैं मैं खुद मेल एप्लिकेशन दे कर आया हूं उनसे भी हमने अपीली करी है क्योंकि कोलेज पिंसिपल यह गरी है जो फीस उनिष्टी ने बढ़ाई है चैर्में ने बढ़ाई है मेरा कोई रोल नहीं है जबकि कोई भी फीस बढ़ाई जाती है तो परपोजल पिंसिपल द्व कि आलचाल भी मैं पूछल उनको कोई भी फरक नहीं पड़ रहे है मैं इवनिंग कोलेज में तो जो एग्जामिनेशन फील ली गी थी वो कोलेज भी के साथ ही ली गी ती उसके बाद यूशिटी ने दोबारे से एग्जामिनेशन फील ली थर्ड ए जो दोनो सेमेस्टर के दोब विख़रक्ड कोलेज के बात कर रहा हूँ में कोलेज में उन्होंने कुछ भी रिटन नहीं किया अभी तक गूगल फ़र्म निकाल हुए तीन महीं नहीं हो गया और उन्होंने अभी तक है जो मिल आप लेने जाते हैं अपने के कोर्स से रिलेट या फिर अधर भुक्स लगबग सावी मौजूद है जो इसू नहीं हो पारी क्योंकि आईडी कार्ट जो नियुसे सब्सक्राइब लाइबरी में जो है फैसलिटीज नहीं है भुक्स अबिलेबल नहीं हो भुक्स है मतलब कि सारी बुक्स नहीं मिलेंगी लगबग मिल जाएंगे आपको और बाकी जैसे आपके लाइबरेडी में दिक्कत रहता है पानी अगेरा का दिक्कत रहता है यहां केंपस में तो यह सब काफी प्रोब्लम करनी पड़ रही है और फी लगातार बढ़ाई जा रही है त पत्यवत्य कॉलेज और यहां पर ही इस तरीके के प्रशाशन का रुख तो आपने देखी लिया हुआ कैमरे पर ही किस तरीके से मीडिया वालों को रोग दिया जा रहा है अंदर जाने नहीं दिया जा रहा है जैसे कोई हम आतंकवादी हो या पता नी क्या कुछ दिखा दे एक प्रशाशन के द्वारा जो एक कॉलिज में फैसिलिटीज देनी चाहिए कम से कम एक वाटर कूलर तो यहां पर इतने अच्छे तरीके से लगने चाहिए थे जो कि फंड इनको पीछे से इतना दिया जाता है कि इसी फैसिलिटीज के लिए कि पानी आप प्रवाइड कर सके उनको चेर्स दे सके और आप क्लास रूम उनको भड़िया दे सके उसमें जो स्ट्रक्चर है वो अच्छा दे सके लेकिन आपने देखा कि किस तरीके से स्ट्रीट लाइट है लेकिन लाइट लगी हुई नहीं है प्रशाशन लगातार वहाँ पर जाने से रोक रहा है तो य यह है सच इस विश्विविध्याले के सत्यवती कॉलिज का जहां पर सिच्छात्र राजनीती करते हुए निकलते हैं पार्टी जॉइन करते हैं राजनीती के लिए हमेशा से मशुहूर और सबसे नंबर वन पे रहा है सत्यवती कॉलिज लेकिन आज सत्यवती कॉलिज का य रहा है क्योंकि यहाँ पर अभी कुछ लोग में अंदर जा रही थी लाइब्रेरी की चीजें और इंस्टुमेंट वगेरा स्पोर्ट्स रूम में चीजें दिखाती तो लेकिन महा जाने से मुझे रोग दिया गया यानि कि आप सोचिए कि किस सच को चुपाया जा रहा है और परशाशन शाशन चुप लगा के बैठा हुआ है लेकिन आते है राइट विंग के छातर आते है और आउटर साइड जो आउटसाइडर है वो आकर के इनको मार पीट करके चले जाते है लेकिन परशाशन चुप लगा कर बैठा रहता है तो यह है हकीकत और एक विश्विद जो यहां पर लगातार परदर्शन कर रहा है तो आप यह देख लीजिए यह सच है जो आप लोगों के सामने आज दिखाया गया है सब्सक्राइब के साथ मेरे स्वायोगी धर्मेल के साथ में पुझा सब्सक्राइब कॉलिज